Dear student, we have to discuss about the overlapping circles. हम ओवरलैपिंग सर्कल्स की जब हम बात कर रहे हैं तो हमने जस्टिस की बात की, हम अपनी जस्टिस की बात को ही कंटिन्यू करते हुए हम आगे बढ़ाते हैं और हम बात करते हैं कि हमारी जो rapidly growing number of the social movements है और सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन है across the world mobilizing around the climate justice agenda. उसके अंदर वो कहते हैं कि citizen from both the south and the north drawn the concept because many are already experiencing the impact of the climate change and they worry about the fate of their families, homes and the livelihood. अब देखिए क्लाइमेट चेंज जो है ये एक प्रॉब्लम है हमारे पास। इसके ऊपर हम पहले भी थोड़ी सी बात कर चुके हुए हैं। अब थोड़ा इसके ऊपर फोकस करते हुए आपको बताते हैं कि किस तरीके से जो हमारे क्लाइमेट चेंज है, ग्लोबल वार्मिंग है, इसके असरात मुरतब हो रहे हैं हमारी सोसाइटी पर और उस सोसाइटी के ऊपर मुरतब होने वाले असरात किस तरीके से जो हमारे पास एलीट क्लास है वो उसको कैसे एब्जॉर्व कर पाती है, उसके मुकाबले में जो पुअर क्लास है उसके ऊपर असरात कैसे ज़्यादा मुरतब होते हैं। अब क्लाइमेट चेंज की अब मैं पहली मिसाल देना चाहूँगा आपको, ग्लोबल वार्मिंग से फ्लड। अब देखें फ्लड जिन एरियाज में आते हैं नॉर्मली, अब एक आम सी छोटी सी मिसाल से आप बात ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ सकेंगे। फ्लड आया, एक अमीर आदमी थी, उसका कंक्रीट का बना हुआ घर था, पानी अंदर दाखिल हुआ, कुछ सामान को नुकसान पहुंचा, पानी वापस चला गया। अब एक गरीब का झोंपड़ा था, छोटा घर था, कच्चा घर था, पानी आया, उसका घर मिसमार हो गया, उसके ऊपर से छत छत खत्म हो गई। अब देखें कि क्लाइमेट चेंज हमारे पास एक फैक्टर जिसने उसके असरात जो मुरतब हुए वो दो चीज़ों पर मुख्तलिफ असरात मुरतब हुए।
कैसे? यानी उसके असरात जब एक अमीर लो बंदे पर मुरत्तब हुए तो उसका इतना मामूली नुकसान हुआ कि उसके लिए वो नुकसान की अफोर्डेबिलिटी कोई इशू नहीं था। घर का फर्नीचर ख़राब हो गया, टीवी, इलेक्ट्रॉनिक ख़राब हो गए, उसने सैलाब के ख़त्म होने के बाद वो सारी चीज़ें रिप्लेस कर ली। उसके पास इतने रिसोर्सेज मौजूद हैं कि उसके लिए ये इशू नहीं हुआ। अब दूसरी साइड पे देखें, जिस गरीब आदमी की घर की छत ही ख़त्म हो गई, उसका घर ही मलियामेट हो गया। अब नंबर एक तो उसके पास इतने रिसोर्सेज नहीं कि वो दोबारा से अपना घर बनाए। नंबर दो, उसका सारे घर का तमाम ना सिर्फ सामान ख़त्म हो गया, घर की छत भी ख़त्म हो गई। अब आप देखें कि अगर हम बात करें तो एक क्लाइमेट चेंज ने, उसके एक असर ने, उसके असरात जो है वो जो मुरत्तब हुए दो जगह पे मुख्तलिफ अंदाज में हुए। अब ये किसकी जिम्मेदारी है? ये हमारे पास सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है तमाम ग्लोबल कंपनियों की कि वो इन असरात को, भाई एक तरफ तो आप कंट्रोल कर रहे हैं, आप उसके ऊपर काम कर रहे हैं कि ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर, एक मैंने इशू बताया आपको, क्लाइमेट चेंज के ऊपर हम बात करते हैं तो ग्लोबल वार्मिंग की बात करते हैं, तो ग्लोबल वार्मिंग के अंदर हमने उसको तो कंट्रोल किया ही जा रहा है, उसके लिए प्लांटेशन भी आ रही है, उसके अंदर और भी चीज़ें आ रही हैं, हम उसको मुख्तलिफ अंदाज में कंट्रोल कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ हमारी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम जिस पर ज़्यादा असर अंदाज हो रही है वो, क्योंकि ये ओवरलैपिंग सर्कल की हम बात कर रहे हैं और ओवरलैपिंग सर्कल के अंदर हम फोकस कर रहे हैं कि एक ही चीज़ के असरात किस तरह मुरत्तब होते हैं, अमीर पर किस तरह मुरत्तब होते हैं और गरीब पर किस तरह मुरत्तब होते हैं। तो अब हमारे पास ये हमारा कंसर्न हो गया है, हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम दो तरह से उसको काम करें। नंबर एक तो ओवरऑल जो हम क्लाइमेट चेंज के ऊपर बात हो रही है हम उसको कंट्रोल करें, उसके अंदर क्लाइमेट, उसके अंदर ग्लोबल वार्मिंग है या एयर पोल्यूशन है या पोल्यूशन है, व्हाटसोएवर जो भी उसके अंदर चीज़ें आती हैं हम ओवरऑल कंट्रोल करें। सेकंड नंबर पे हमारी एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई है और वो इस ओवरलैपिंग सर्कल के अंदर डिफाइन की गई है कि इस ओवरलैपिंग सर्कल के अंदर जिनके ऊपर उसके असरात ज़्यादा मुरत्तब हो रहे हैं, अब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको भी हम एड्रेस करें।